Hey guys welcome back to another video तो फाइनली आज इस वीडियो में हम बात करने वाले brahmastra Movie के अंदर सभी अस्त्रों के बारे में। अब आप कहोगे कि अस्त्रों के नाम तो हम सभी को पता ही है, इसमें नया क्या है? तो देखो, इसमें नया ये है कि मेकर्स ने वीडियो के अंदर सिर्फ़ अस्त्रों के बारे में बताया है, उनके नाम के बारे में। लेकिन हम यहाँ पर थोड़ी सी डेप्थ में बात करेंगे कि उन अस्त्रों की इंस्पिरेशन क्या है, उनको कैसे यूज़ किया जाएगा और किस अस्त्र का मालिक कौन है। कुछ छोटी छोटी फ़ैन थ्योरीज है, उन पर भी हम बात करेंगे, इसीलिए वीडियो में स्पॉयलर्स होने वाले हैं, पहले ही बता देता हूँ। मूवी से कुछ लीक्स एंड कुछ अपडेट्स भी आ रही हैं आजकल, कुछ बड़े सुपरस्टार्स इस मूवी को ज्वाइन कर चुके हैं। तो डिटेल्स और भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई हैं। वैसे तो मैं इस वीडियो को काफ़ी पहले अपलोड करना चाहता था, बट किसी रीजन से नहीं कर पाया क्योंकि बीच में काफ़ी सारे डिफरेंट टॉपिक्स भी आ गए थे। बट एनीवे मुद्दे पर आने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो और साथ ही बेल आइकन भी दबा देना। अब बढ़ते हैं हमारे पहले अस्त्र की ओर, नंदी अस्त्र। ट्रेलर की शुरुआत इसी से होती है, नागार्जुन का कैरेक्टर अनीश इसे पहने हुए है। अनीश नाम का मतलब होता है सुप्रीम, एंड I think इसका रेफरेंस विष्णु जी और शिव जी दोनों से होता है। ये अस्त्र दिखने में कड़े जैसा है और बताया जा रहा है कि इसके अंदर हज़ार नंदियों की ताकत है, जो कि ट्रेलर के पहले सीन को देखकर ही साफ़ समझ में आ जाता है। इतने बड़े ट्रक को सिर्फ़ एक पंच के अंदर रोक दिया था इन्होंने। बड़ा कूल था यार ये शॉट कसम से। इनका रोल मूवी के अंदर ज़्यादा नहीं होने वाला है, बस आप एक एक्सटेंडेड कैमियो समझ सकते हो। अगर आप इस फ्रेम को देखते हो तो यहाँ पर आपको पता चलता है कि अनीश शिवा एंड ईशा को जुनून से बचा रहा है। हो सकता है कि ये सीन मूवी का फ़र्स्ट आपका सीन हो, मतलब मूवी शुरू होने के एक घंटे बाद का। बट एनीवे ऐसा होता है या फिर नहीं होता ये तो कंफर्म नहीं कह सकते, लेकिन ये पक्का है कि ये इस मूवी के one of the most powerful characters में से एक है। नंबर टू, प्रभास्त्र। ये अस्त्र है गुरु यानी कि अमिताभ बच्चन के कैरेक्टर के पास। अब जैसा कि इनका नाम है गुरु, इससे आपको ये पता चली गया होगा कि ये उन लोगों के लीडर हैं जो कि ऐसे और भी काफ़ी सारे अस्त्रों की पावर रखते हैं। जैसा कि आप इस सीन के अंदर देख ही सकते हो कि ये सिर्फ़ चार पाँच गिने चुने लोग नहीं है, बल्कि अपने आप में कम्युनिटी है। इस कैरेक्टर की एक खासियत ये भी है कि ये सिर्फ़ अस्त्रों का यूज़ करना ही नहीं जानता, बल्कि ये इस मूवी के अंदर सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट और एक ऐसा कैरेक्टर है जिसके अंदर लीडरशिप की क्वालिटी है। इनका अस्त्र एक स्वॉर्ड यानी कि तलवार, जिसका पूरा नाम है Prabhastra the sword of light. अगला है वज्रास्त्र। ये कोई ऑफिशियल नाम नहीं है इस अस्त्र का, बट जैसा कि आप इस सीन के अंदर देख सकते हो कि यहाँ पर किसी शील्ड टाइप के अस्त्र का यूज़ किया गया है, जिसका आई थिंक मेन पर्पस है डिफेंड करना, ना कि अटैक। इस अस्त्र की ओनर एक लड़की है जो कि कौन है नहीं पता, लेकिन यहाँ पर ये शिवा और ईशा को बचा रही है। ये भी पक्का गुरु के स्टूडेंट्स में से एक होगी जिसको अपनी पावर का अच्छे से यूज़ करना आता है। हो सकता है कि ये अस्त्र इंद्रदेव से रिलेटेड हो। अगला है जलास्त्र। इस अस्त्र को लेकर शुरुआत से काफ़ी सारी बातें चल रही हैं कि आखिर ये मोहतरमा कौन है। कोई कहता है कि आलिया भट्ट है, कोई कहता है कि ये कोई और लेडी है, और कोई कहता है कि ये दीपिका पादुकोण है। तो हाँ, ये दीपिका पादुकोण ही है, ये कंफर्म हो चुका है। इनकी ताकत है पानी। वाटर पे इस कैरेक्टर का पूरी तरह से कंट्रोल होगा। और आप जैसा कि सीन के अंदर देख सकते हो कि इनके पीछे कोई सुनामी है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ़ पानी को इधर उधर फैला सकता है, बल्कि इसको कोई भी शेप दे सकती है जो इनका मन चाहे। मेरे हिसाब से इस कैरेक्टर का फ़र्स्ट पार्ट के अंदर कोई ज़्यादा बड़ा रोल नहीं होगा, लेकिन सेकंड पार्ट के अंदर इसकी इंपॉर्टेंस काफ़ी बढ़ सकती है। अब अगला जो अस्त्र है, इसको लेकर भी कुछ दिन पहले से काफ़ी सारी अफवाहें चल रही थी कि आखिर इसका मालिक कौन है, ये कैरेक्टर है कौन। मैं बात कर रहा हूँ वानर अस्त्र के बारे में। कुछ दिन पहले एक फ़ोटो लीक हुई है, वैसे वो फ़ोटो लीक हुई है या फिर लीक करवाई गई है? बट एनीवे जो भी है। हाँ तो मैं कह रहा था कि जो फ़ोटो लीक हुई उससे हिसाब पता चलता है कि एस आर के In Brahmastra, ये अस्त्र भी दिखने में कुछ कड़े जैसा ही है बट इसको पैर पे बांधा जाता है। अब पैर पे बांधने वाली चीज़ को क्या कहते हैं वो तो मुझे नहीं पता बट आप समझ जाओ। बताया जा रहा है कि इसके अंदर एक महावानर की शक्ति भरी हुई है। कुछ लोग तो इसे हनुमान जी से भी जोड़ रहे थे बट प्रैक्टिकली ऐसा नहीं है, क्योंकि ये जो अस्त्र है, ये एनिमल्स की पावर्स को कंट्रोल करते हैं। जैसे कि ये वानर अस्त्र और नंदी अस्त्र भी इसी कैटेगरी में आता है। इस फ़ोटो को अगर आप ध्यान से देखते हो तो यहाँ से भी कुछ बातें सामने निकल कर आती है। सबसे पहला तो यही कि इन्होंने अपने लेफ़्ट लेग में वानर अस्त्र पहना हुआ है, जिसका यहाँ पर यूज़ होते हुए भी दिखाई दे रहा है। इस फ्रेम में इनके पीछे कुछ बुक्स भी हैं और एक मैप जैसा भी लगा हुआ है। इन सबको देखकर ये पता चलता है कि ये कोई ऑफ़िस या फिर लैब जैसी जगह है, जहाँ जुनून यानी कि मौनी रॉय ने अपने चेले चमचों को वानर अस्त्र लेने के लिए भेजा होगा। बट जैसे ही एसआरके को इस बात का पता लगा तो उन्होंने इस अस्त्र को बचाने के लिए फाइनली इसका यूज़ करना पड़ा। इनको दो गोलियाँ भी लगी हुई इस फ़ोटो के अंदर, लेकिन हो सकता है कि इस अस्त्र की पावर से ये हील हो जाए। फ़िलहाल तो इसके बारे में इतना ही कह सकते हैं, बाकी मूवी के अंदर देखेंगे क्या होगा। नंबर सिक्स पवन अस्त्र। इस अस्त्र को यूज़ करते हुए हमने एक लड़के को देखा है, जो कि कौन है नहीं पता। जिस तरह से ट्रेलर के अंदर इसे दिखाया गया है, उसे देखकर ये पता चलता है कि इस अस्त्र का यूज़ करके ये कैरेक्टर किसी भी चीज़ को हवा में उड़ा सकता है। बट साथ ही काफ़ी हाई पॉसिबिलिटी ये भी है कि इस अस्त्र का यूज़ करके ये खुद भी हवा में उड़ सकता है। पता नहीं क्यों बट इस अस्त्र को देख के मुझे कुछ ऐसा लग रहा है कि शायद हम कुछ बड़ा मिस कर रहे हैं। आई I mean mean, देखो मेरा ऐसा मानना है कि ये जो पवन अस्त्र है ये कोई छोटा मोटा अस्त्र तो है नहीं। ये सबसे बड़े अस्त्रों में से एक है जिसकी इंपॉर्टेंस काफ़ी ज़्यादा होने वाली है। तो अब आप एक बात बताओ क्या आपको ऐसा नहीं लगता कि इस कैरेक्टर को प्ले करने के लिए कोई बड़ा एक्टर होगा? जस्ट आस्किंग मैं ये नहीं कह रहा कि ये कंफर्म है but just a random thought but चलो मान लो अगर ऐसा नहीं भी होता है तो एक बात तो पक्की है कि इस कैरेक्टर की इंपॉर्टेंस काफ़ी ज़्यादा होने वाली है फ़र्स्ट नहीं तो सेकंड पार्ट के अंदर। नेक्स्ट नागास्त्र जैसा कि इसका नाम है उससे आपको पता चली गया होगा इसमें धनुष में से तीरों की जगह पर नाग निकलते हैं। इस अस्त्र को लेकर भी मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ स्पेशली ये देखने के लिए कि इसका यूज़ किस तरह से किया जाएगा। इसको लेकर अभी ज़्यादा कुछ तो रिवील नहीं हुआ है और ना ही मेकर्स ने इसको लेकर कोई बात की है। नंबर एट पर वो अस्त्र है जिसको मौनी रॉय कंट्रोल करती है। इस अस्त्र को फ़िलहाल कोई नाम नहीं दिया गया है बट इसके बारे में ये सुनने में आया है कि ये कोई कद्रू नाम की देवी से इंस्पायर्ड है। कद्रू को मदर ऑफ़ स्नेक्स भी कहा जाता है एंड इस फ़ोटो को अगर आप ध्यान से देखते हो तो बात कुछ ऐसी लग रही है। इनके पीछे एक बड़ा सांप है जो कि I think आग से बना हुआ है। ये एक डार्क कैरेक्टर है एंड इस मूवी के अंदर जितने भी डार्क फोर्सेज हैं, उन सभी को रेड कलर से प्रेजेंट किया गया है, जो कि ऑलमोस्ट सभी मूवीज़ के अंदर होता है बट पता नहीं क्यों कुछ ना समझ लोग इसको किसी हॉलीवुड कैरेक्टर की कॉपी बोल रहे थे। अरे भाई कलर ही तो सेम है यार, इसमें क्या कॉपी हुआ? अब डार्क फोर्सेस की बात हो ही गई है तो मैं आपको एक बार इस अस्त्र के बारे में बता देता हूँ। ये देखने में तो नंदी अस्त्र जैसा ही लग रहा है एंड कुछ लोग तो इसे नंदी अस्त्र ही बता रहे हैं बट ऐसा नहीं है क्योंकि ये अस्त्र पूरी तरह से डिफरेंट है। इस फ़ोटो के अंदर आप देख सकते हो कि जो नंदी अस्त्र है वो ये है एंड इस अस्त्र को बिल्कुल अलग से रिप्रेजेंट किया गया है। फ़िलहाल इसका भी कोई नाम नहीं है बट इसको कंट्रोल करेंगे सौरभ गुज्जर। और अब फाइनली इस लिस्ट के दो लास्ट मेन अस्त्रों पे आते हैं, जिनमें से एक है अग्नि अस्त्र। शिव जी के आपने दो रूप देखे होंगे, एक है इनोसेंट और एक दूसरा है वोलेंट अवतार। और ये कैरेक्टर भी कुछ ऐसा ही है। शिवा के बारे में बताया गया कि ये खुद एक अस्त्र है, जिसका आग से कोई रिलेशन है। फायर को एक कैरेक्टर किसी भी फॉर्म में कन्वर्ट कर सकता है, उसका किसी भी तरह से यूज़ कर सकता है। एंड मुझे तो कुछ ऐसा भी लग रहा है कि ये ज़रूरी नहीं है कि ये कैरेक्टर हमेशा पॉजिटिव साइड ही रहे, क्योंकि ट्रेलर के अंदर ये देखा गया कि शिवा पे कुछ एक बार नेगेटिव एनर्जीज का असर हुआ है। ये कैरेक्टर चाहे तो अपनी एनर्जीज अपने अस्त्र को कंस्ट्रक्टिव वे में भी यूज कर सकता है और चाहे तो डिस्ट्रक्टिव वे में भी, क्योंकि ट्रेलर के अंदर हमें रणबीर कपूर के दो लुक देखने को मिले हैं, एक तो ये वाला और दूसरा ये वाला। हाँ मुझे पता है इसका फेस नहीं दिखाया गया है, बट अब क्योंकि ये कंफर्म हो चुका है कि वानर अस्त्र एसआरके के पास है, तो अब मैं 99% ये कह सकता हूँ कि ये रणबीर कपूर ही है। क्या पता उनका डबल रोल हो इस मूवी के अंदर, या फिर ये भी हो सकता है कि ये इनका कोई फाइनल अवतार हो। अब इलेवेंथ एंड लास्ट अस्त्र है सभी अस्त्रों का देवता ब्रह्मास्त्र। अब यार इसको लेके तो मैं क्या ही बात करूं, अब देख लो यार ये देखने में कुछ ऐसा लगता है, एंड टू बी ऑनेस्ट मुझे इसको लेकर कोई भी अभी अंदाजा नहीं है कि ये क्या है, इसको कैसे यूज किया जाएगा, इसका मालिक कौन है। एंड ट्रेलर में तो हमें ये भी देखने को मिला है कि इसका यूज किया गया है, लेकिन अगर इसका यूज होता है तो फिर तो सब खत्म हो जाएगा। अब देखते हैं मूवी के अंदर क्या होगा, क्या पता इसको बीच में ही रोक दिया जाए ताकि डिस्ट्रक्शन ना हो। फिलहाल तो जो ये ग्यारह अस्त्र इस मूवी से निकल कर आए हैं उनके बारे में मैंने आपको बता दिया है। आई होप जो कुछ भी मैंने आपको बताया वो आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप प्लीज मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना। एंड ब्रह्मास्त्र के रिलीज होने में बस कुछ ही दिन बाकी है, तो अब काफी सारी थ्योरीज एंड कंसेप्ट डिस्कस होंगे, इसीलिए जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लो। मिलते हैं अगली वीडियो में, till then good bye and take care.